परदानमंति को जनकारी का भाव है, अभी करपूरी ठाकोरजी को उन्हे भारत्रत्न दिया, लेकिन उन्हें के विचारों को वो विरोध कर रहे हैं, जब पहली बार करपूरी ठाकोरजी मुख्यमंतिरी बने थें, thì जितने भी समाजिक तौर पे पिछडी जातिया थी, चाहे चाहे किसी भी धर्म के हो सबको पहली बार आरक्षन मिला था इस में तो जंतादल युनाइटेट की नेताओं से पूछो ना कि वो इस पर क्या कहते हैं कर्पूरी जी के निंदेयों को गलत भेराना क्या उचित है क्या तो पहली बार उसी टाइम मिला था चाहे किसी भी धर्म्त में जो समाजीक तोर पिछडी जातिया थी और मंदल कमिशन में भी 84 से 85 ऐसी पिछडी जातिया जो रहे उनको जो है मिला था शिफारिश हुई थी जमानत पर आप लोग भूम रहे हैं तो क्या दिकत है वही केस करा हैं वो तो खोट ने हमको जमानत दिया है यहीं लोग ना फसाया है कहां से और चार दिन पहले ही लोग क्या कह रहे थे नितीजी की जान मुझके अपने नेता का बात तो सुने हो तो चिराक पास्वान कहां ने कहा है कि दो हजागी जो यादब को यादब करना चाहिए अपन जो चोड़िये ना उनकी बात बैंगलोर में जो हो रहा है करनाटेका में काय ने बोलने चिराक पास्वान और हम तो चिराक पास्वान जी को बोलते हैं आप तो कहते थे कि संपन जो दलित है उसको आरक्षन छोड़ देना चाहिए तो संपन दलित हैं तो आरक्षन की ने छोड़ और भाजपा के नहींता लगतार भावशाब अंबित्कर के सन्विधान को खतम करने का प्रयास कर रहे हैं तो मुन नहीं खुल रहा है तो लाना चाहिए आप तो सन्विधान को खतम करने वालों के साथ हैं आपके आमको नसीहद तो इतना खतरनाग डिजाइन हो रखा है पूरे देश में चंडीगर में कितना बड़ा बेमानी हुआ बीजेपी को कैसे जिताया गया सुप्रीम को का फटकार सुने क्या हुआ कि रद किया गया इन दौर में जो व्यक्ति था प्रत्याशी था उस पर तीन दीन पहले 307 का मुकर्दमा डाल करके उससे वापस करा लिया गया है डड़ा करके सूरत में तो खरीद दिया गया खजुराओं में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को नमंकर नर्थ कर दिया गया यानि लोग